वालकम बैक टू जागो लहूर जनाब लहूर में आजकल हाद तरफ हेल्मेट हेल्मेट हो रहा है और उस हवाले से इंप्लिमेंट कराने के लिए जो सिटी ट्राफिक पुलिस है वो भरपूर तरीके से पार्टिसपीट भी करी है लोगों को अवेनिस भी दे रही है और इस अदूसरी सिवारी है उस पर भी जो है कपाबंदी आयद की गई और इसके लिए डेडलाइन भी दीग गई है कि वह भी हल्मेट का इस्तमाल करें इस तमाम तर से नेरियों पर डिसकाशन के लिए हमारे से मौजूथ होंगे सब्सक्राइब करें आपके हमत का हमत के हवाले से जो आप लोगों ने कैंप इंशुरू कि इस हद तक उसका एक कहले रिजल्ट निकला उस हमाले समय बिसमिल्लाराइब आप्लिक ने बहुत इसमें हमारा साथ दिया मैं समझता हूं कि जो हमने 24 सब्टमबर को लांच की थी इस में माल रोड पा तो तकरीबां 99 परसंट इंप्लिमेंट हो चुका है और पूरे शहर में भी यह तमाम 80 प्लस अब हम दूसरी सवारी के बारे में सोच रहे हैं कि दूसरी सवारी को भी चुके उतने ख़त्रा है जतना पहली सवारी चल रही है तो सेकेंड राइडर जो ह होगा और हम 1 दसम्बर से ये इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं तमाम रोड्स पार बिल्खसूस माल रोड पर और पूरे लहौर में इस सिल्सला में रास्ता एप पर भी अमने नोटिफिकेशन बजो आ दी हैं एटी एट पॉइंट सेक्स मारा एफम है उस पर भी आपके प्रो है कि हेल्मेट के इस्तमाल से जो एक्सिडेंट हुए है और उसमें जो अमवात में शराक की कमी आई है वो आप रेस्क्यू डबल डबल टू के स्टाटिस्रिक्स देख सकते हैं उसमें कोई तक्रीमां 30 परसंड कमी आई है और ये बड़ी चेंज है और नियरो सर्जिंस की है कि हेल्मेट के इस्तमाल से जो हैड इंजरीज है वो कम हुई है और जिससे लोगों की जाने बची अच्छा है अच्छा है हेल्मेट का इस्तमाल चुंके आप इसले कुछ दिनों में देखा आप उने बहुत सफ्ती से इंप्लिमेंट भी करवाया कुछ स्पेसिफिक लोगों की जानब से कोपरेशन कितनी आई है शुरू में तो लोगों का मजाज जिस तरह है कि वो समझते हैं कि हमें पार यह लागू कर दिया गया है और हमारे लिए नहीं है यह शायद पुलिस जो है अपना कुछ बेच रही है तो यह तासर फिर आश्ता इस तक कम होना श अब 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 तक अगर देखें तो हमने तीन लाख से ज्यादा जो है जो है ना चलान पुरे लहूर में कर लिए और माल रोड पर तर्तालीस जार चलान जो हैं वो कर लिए गे और इसमें अब आने वाले दुनों में सेकंड राइडर की जब होगी तो फिर दुबारा अव हम रिजिस्टेंस जो कर रही है इस बात पर भी कि सेकंड राइडर पर हेल में जो खावातीन है उन पर भी पहना लाजम है और जो वैसे भी पीछे बैट रहे हैं उनके लिए भी जरूरी है खावातीन हमारी पॉपलेशन का 52 परसंट है तो क्या खावातीन की जानकीमती नह 1965 और 1969 में बनाया है तो कनून में चेंज कर वाले हैं हमें अपनी जान अजीज नहीं है हम मोटसेकल को सिंगल सवारी कर दें तो एक राइडर पहन के फिरता रहें जब डबल सवारी का कनून पास है और उसकी गुझाश है सीटिंग कपैस्टी तो दोनों ने पहनना लाज़ क्योंकि वही बात कि जब तक पबलिक के ऊपर को सजाद सजा का कॉंसेप्ट नहीं आता है तब तक वह नहीं चलान भी हुए लोगों को अवेर भी किया गया कैंपेंज चलान सुस्टिं के हवाले से भी हमें बता है यह हमारा एक एजुकेशन यूनिट है जिस तरह की ट्रा सिटी और सुमें फिर हम कमें परमफलेट टकसीम करते थे ऐसमें हम लोगों को किसे अपबलेक डास सिस्टम से आनौंसमेंट करते थे दो हमारे जो प्रटलिंग इपीसर्स है वह अपने पर्रविक्शन के दुरान अनौंसमेंट करते थे हिर हमने मुफलिफ हलका मिरेini और यह हमारा बड़ा स्ट्रॉंग है अला मुदू लिल्ला हम हर महीने में तकरीबन कोई बेश कोई 30 प्लस लेक्चर्स जो हैं डिलिवर कर रहे हैं और कई हजार पंफिलट्स जो हैं तक्रीम कर रहे हैं नहीं यह मैंने जैसे पहले काया है कि एडुकेशनल इंस्टूशिशन्स ठीक है फिर हमारा सेकंड पार्ट आ जाता है इनफोर्समेंट वाला वह मैंने पहले बोल दिय कि हमने अब तक तीन लाग से ज्यादा चलान किये हैं और 4800 , 43,000 जो हमने माल रोड पर चलान किये हैं फिर हमारा थर्ड फेस आ जाता है आगे यह हमारा फिटनेस के हवाले से हैं तो आप देख रहे हैं कि आजकल स्मोक का बड़ा है तो हमने स्मोक के सिलसला में भी एक स्पेशल कमपेंज जारी क्यूई है और जो गाड़ियां स्मोक मिटिंग हैं जो मोर्चिंग्ची रिक्षा स्मोक मिटिंग हैं जो गाड़ियां हैं उनके खलाब भी क्रैक डाउन है और इनको साथ लेके फिर आगे हमारा जो है थर्ड पार्ट जो है वो इंजिनरिंग वाला है तो इंजिनरिंग वाला आप देख रहे हैं कि सड़कों पर काफी काम हो रहा है उसमें रोड्स है उनकी रीडिजाइनिंग यूटन कट्स वगरा बंद करवाने और इंक्रोच्मेंट वाला फूर्थ है यह बड़ा चालेंज है आप लोगों के लिए इंक्रोच्मेंट वहिक्ल इंक्रोच्मेंट वहाले से क्या कवानीन कहते है और किस तरह से आप लोग उसमें इंप्लिमेंटेशन करवाते हैं उसमें यह होता है कि हमारे लिफ्टर्स हैं 26 ठीक हो गया गया हमने लिफ्टर्स को कमर्शल एरियास में डिप्यूट किया हुआ है अगर हम माल रोड पर देखें तो नकी मार्कीट पैनरामा मार्कीट निला गुंबत प्राणी नारकली इसमें हमने किया हुआ है इसी तरह हमने मालम रोड पर जेल रोड पर और दीगर मार्कीट के बाहर commercial areas के बाहर लगाए हुए वो गाड़ी को लिफ्ट करते हैं और लिफ्ट करके तो फिर उनके 200 रुपे का चार्जिस वो उनके वो लेते हैं उससे काफी फरक पड़ जाता है इसके साथ साथ हमारे patrolling officers जो हैं वो चलान भी करते हैं section 85 के तैट वो उनका चलान करते हैं और document सीज करते हैं तो यह हमने इस तरह thank you very much इस तरह हमने इसको शुरू किया हुआ है जारी रखा हुआ है और यह वक्त की जरूद भी है लहोर में जो सबसे बड़ा मसला है वो insufficient place of parking ठीक हो गया इसमें पार्किंग के लिए जगा नहीं है commercial activity बहुत बहुत जाद है बलकुल और अवा इस्तमाल नहीं करने बिल्कुल हमने घर से निकल ले चार लोगों नहीं तो अलग इलग गाड़ी पर जाने देखे ना अभी government ने आपको कितनी फिसलिटी दी है और ही train है metro bus है LTC है private गाड़ियां है और यह सारी public transport available है तो आप इसको इसको इस्तमाल करें आपकी आने जाने क मसला भी हाल हो जाएगा और traffic transition भी कम हो जाएगी बिल्कुल बिल्कुल तो इस पर awareness भी दे रहे हैं enforcement भी कर रहे हैं अचा अब इस पर मेरी जानना चाहूंगी क्यूंकि अब आप helmet और इन तबाम चीजों पर implement तो करा रहें लेकिन लोगों में road sense नहीं है हम चाहे इतने sense और यह चलान सिस्टम इस सारी चीज़े बितते हैं road sense के लिए हमें कितनी जरूरत है इस वक्त लोगों में अबेनेस जी बहुत जरूरत है road discipline प्यादा करना बहुत जरूरत है road पर चलते हुए अपनी जुमेदारियां दूसरों के अपूर का ख्याल करना बड़ा जरूरी ह जरूरे झाल करी है road sense को आफ झाल जरूरोत करना ड़िनेदा सेखते हुरे जब तक उन्टरस्टेग नहीं यहांतल मैं त्रीच ant trends गोगल का लिए तो आप ट्राफिक मेंगएज्मेंट गूगल क्यों नहीं का उने में आ करते हैं आप ट्राफिक साइन्स गूगल क्यों क्यो आपकी safety और आपकी life की safety के लिए तो फिर एक दूसरे को कि उसका ख्याल रखना सड़क पर चलते हुए और कवारिन को सीखना तो जुम्मेदारी आपकी है हमारा हमने schools जो हैं वो हमारे schools हैं हमारे facilitation centers हैं आप लहुर में देखेंगे हमारे facilitation centers में lessons learner बन रहा है duplicate बन रहा है renewal हो रही है और वो उसमें मुतदत centers जो हैं वो काइम है जिसमें character certificate local government local police भी दे रही है हम भी दे रहे हैं वहां से information आ सकती है 88.6 से आप सुने हमारे educational unit काम कर रहे हैं आपकी on-air काफी programs चल रहे हैं हम pamphlets भी तक्सीम कर रहे हैं हमारी रास्ता अब भी आप download करें तो आप हम से हम सड़कों पर भी आपकी रहनमाई के लिए खड़े हैं और वहां पर जो बंदा जिसको भी मिले आप वो question करें फिर आप अब वाल आप सारग गूगल करके उसमें अच्छा जो अभी अब रास आप अगर आप अगर आप अफम की बात करें तो कितने लोग उसको सुनकर या उस पर एकड़ेंगे हम आप से जाना जाहिए यह मेरा खयाल है इसके 10 लाख से ज्यादा इसके अच्छा और बड़ा positive feedback है और कई दफा मुझे कई senior officers और लिगर शेरों के officers बाल करते हैं तो तो फिर आप technology wise भी हमने बड़ी improvement लाई है इसमें आपने नोट किया होगा कि each learning has been started बिल्कुल तो यह जो safe cities है इसके साथ आपकी किस तरह की collaboration है कितने helpful रहती है आप लोगों को traffic control करने में और safe city की cooperation की safe city और मारा joint venture है safe city जिस जहां नगरानी करती है surveillance करती है monitoring करती है वहां हमें facilitate भी करती है और हम in-form भी करती है जैसे के अभी उन्होंने यह जो है intelligence traffic management system है जिसके तहत वह camera 8000 camera लगे हुए है और वह हमें यह जो number plate detecting और number plate reading जो system होना नहीं है लगाया है उसके तरह चलानीं भी हो रही है तो उनकी इस aspect से signal jumping कम हो गई है signal violation कम हो गई है लोग जो हैं लोगों गरों में यह चलानीं पहुंच रही है और वह उस डेटरंस उसकी बड़ी ज्यादा है अच्छा इससे भी बहुत फर्क पड़ा है इवन हमने खुद भी अक्सर शेयो करती है क्योंकि सुबह जब हम आते थे रोट्स खाली होजी थी थी लोग नहीं द हमारे घर चलान आ जाएगा इसलानिंग पहुंच जाएगी वहां फिर देखना पड़ेगा पेरेंट्स भी नराज होंगे तुम किदर गए थे तुमने क्यों वाइलेट किया है तो इसके साथ साथ हमें वह फिसलिटेड कर रहे हैं कि अगर ट्रैफिक जो सिगनल है उसको आ 30 जो हैं यह सेफ सिटी वाले अपने आटोमेटिक इसको चला रहे हैं और वह खुद ही वहां से उसको बंद करते हैं और चलाते हैं राश के मताबग या ओन कॉल स्टोर्टी मोमेंट के ताहर अच्छे लाहॉर में ट्रैफिक के मिसाइल भी उसके साथ है चुंकि जैसे से अ अपलोगों के लिए देखें जी जो लोड का टाइम हमनों दो धो टाइम होते हैं ज्यादा लोड के मैं समयता हुआ हम जब सुबारों शेल को जबश्र लोग प्र चोड़ने के लिए बच्शों को तो तमाम लोग major time पर निकलतें कॉस लोड का टायम होता है फिर उसके वह वह दे में स्पेशल प्रॉलिंग कनाल पर लगाई हुई है और स्कूल के बाहर भी हमने उनसे इस सिस्टम उनसे बाद करके और वहाँ पर भी डिपलाइमेंट की ही है जो मेरा जाती भी और हमारा पूरा है कि इसको कंजेशन को कम करने के लिए स्कूल की टाइमिंग प्लस उनका ड्राइब थू जो है वो ड्राइब थू जिस तरह के कनेड कॉलेज का बनाया गया है तो यह अपनी पार्किंग अंदर ड्राइब करें और एजुकेशनल इंस्टूशन इनके लेसंस कैंसल करें कि देखे कनाल में तो एक यूनिएस्टी या कॉलेज नी बन सकता ना इसके लिए एक आठ कनाल दस कनाल का एक रख़वा उना चाहिए जिसमें प्लेग्रोंड भी हो जिसमें तुमाम एक्टिविटीज करमे के लिए हो तो यह जब तक आप कनून इंप्लिमेंट नी करेंग क्योंकि यह एक चीज़ ड्वैलप हो चुकी है काफी देखे ना कि बहुत साई दुकाने हैं उनके फेस सड़क की तरफ अगर यह यू टाइप मार्किट्स बनती तो वेहिकल अंदर दाखल होती और अंदर खड़ी हो जाती है तो सड़क पर गाड़ियां कम नदर आती हैं लोग असानी से चलते फिरते अब जिस तरह यह कैंसल हो रही है ल्डीय की कवानीन इंप्लीमेंट हो रहे हैं और पार्किंग जो उन्होंने छोड़ी हुई थी अब दुकाने उन्होंने कनवर्ड कियी हैं मैंने कल भी आप किसी चैनल से सुना है कि वो उसको सील कर रहे हैं और उन्होंने कई प्लादे सील किये हैं यह वक्त की बड़ी जरूरत है और यह नहीं होगा तो आने वाले दिनों में जो हैं इसलाख यह इंप्रूमेंट नजर नहीं आएगी कितनी भी आप ट्रैफिक डिप्लाइमेंट कर लें वो उस तरह उन गाडियों कहां ले आप देखें ना सिक्स्टी सेमन लैक मोटसेकल्स हैं बिल्कुल अठतर लाख गाडियां है एक लोड गैरां लाख की कमोवेशबादी है तो आप देखें अब इसमें हमारे 2747 वार्डन क्या करेंगे 2800 कितनी गाडियों पर एक वार्डन आएगा ठीक हो गया अजर आपको करेंगे दो कॉलेज ने मारे सब पर इन मसूथ आप अशलाम लेकूम मैं तो कैसी है तो आप कैसी है तो मैंने इसे बात कर नीजिए कि हैलमेट का इस्तेमाल कहां तक किस हद तक मॉसर है यानि यह सब्सक्राइब है यह हैं मैं पहने से ना और्मला मुक्सान भी है क्यूंकि अपर्म मारे सांची है जैसे अफिरे कि अभी है तो मॉसर बडमा थ करते हैं तो आप मैंट मैं एक और करते हैं तो यह ऐसका है की अवर फो Ε practicing अभी मीदो झाले के करेंगें जैन्स के रहे होगा है लेकि लेडिस की तो रहा है ज़ेख आप लेडिस के लेडिस की प्रीमेटी कोड़ सकते है टीक हो गया, इस हवाले से भी जालना था, था, धा, अन्यूंध क्यों प्रेम तो, पहली मारी जो डिकेटीय क्यों होते हैं, उसमें क्या होगी हैं? और सेकिंध क्योंट क्यों जिनके ज्यादा राइडूर था, किस तरह से हैलमेट लाणज करेंगे? जी पहले वाली जो मेरी बहन हैं मैं उनसे गुदारिश करूँगा कि हमें मौाशने में हमारी मौरल वैलिउस जो हैं उसको इंप्रूव करना पड़ेगा हमें अपने दीन पर काम करना पड़ेगा यह आपकी सेफटी के लिए है तो जहां प्राइटी आपकी जान होती है वहा करेक्टर बिल्डिंग करें मौरल करेक्टर अपना ठीक करें तो इन्शाला ताला यह साइटी में इंप्रूवमंट आएगी हैलमट का इस्तमाल 100% आपकी जान की फाज़त है ठीक हो गया दूसरी कॉलर सेकेंड यह है कि आप जैसे मैंने पहले गुदारिश की के कानून में तब्दीली नहीं लाई जा सकती और इनसानी जान को खतरे में नहीं डाला जा सकता यह कुछ सरकस नहीं है यह सड़क है सड़क पर आपके अलावा भी लोग चाल रहे हैं आपके अगर अफराद ज्यादा हैं तो आप सीटिंग कपैस्टी को बढ़ा नहीं सकते तो कनून ब कनून है कि इसको वाइलेट नहीं करना तो आपके ज्यादा अफराद हैं तो आप काइंडी कोई और स्वारी अरेंज करें फोर वील करें पब्लिक ट्रांसपोर्ट लें आप बच्चों को लेके तो मोटर सैकल पर बैठके आप अपनी और अपने पूरे खांदान की कि अमने चींज लानी है तो इन्शाला ताला आप देखेंगे कि आपका जेन रही का जयाया और हम सब बच जैंगे और इनसानी जाने जो है वो लाग कोने से बच जाएंगी से हम डॉप करने चाहिए विशा है आज के अभाले से हिलमिट की अवाले से पॉबलिक और दुब जी पबलिक से मेरी गुजारश होगी कि बी गुड सिटिजन और डिसिप्लन जिंदगी में लाएं और सड़कों पर भी डिसिप्लन लाएं ये कवानिन आपकी फाल्स के लिए हैं आइंदा अगर हेलमट से किसी को इशू है तो वो हेलमट के साथ अपने मोटसेकल पर साइड म मेर्स भी लगाएं ताके उसको बैक व्यू जो है वो सारा उसको नजर आए बैक व्यू मिरर से पीशे का हालात और लेकर मोटसेकल या गाड़ी चलाएं लेकर आपकी सेफ्टी हमारा निस्व लाएं है तैंक यू बहुत शुक्रिया आपको से क्या आप आये और आपने इत कुछ मुश्किलाथ हैं डिफिनेटी लेकिन एट देंड ये सिटी ट्राफिक पुलिस की जिमेदारी भी है और हम सबकी एज़े नेशन या एज़े शेहरी भी जिमेदारी है कि हम अपने साथ साथ दूसरों की जाने भी सेफ करें तो हेलमेट का इस्तमाल आपकी सेफटी के जरूरी है इसमें किसी का कोई फाइदा नहीं है हेलमिट पहने खुद भी सेफ रहें लोगों को भी सेफ रखें और रोट पर रोट सेंस के साथ अपनी गाड़ी मोटर सैकल जो भी वहिकल आप चलाते है उसको प्लीज अपने दिमाग में रखें अपने माइंड में चीज करें कि आपके साथ चाह दूसरे छोगं भी हाँ ड्रेवल करें ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजिर होंगे जरा हमक्यासी जो है इस पर भी बात करेंगे लेकिन इक ब्रेक के बाद आप देखते रहें चाल गॉला और